हेलो फ्रेंड, तो आज हम स्टार्ट करते हैं यूनिट थर्ड जिसका नाम है सरफेस एंड interfacial phenomena. तो सबसे पहले हेडिंग समझ लेते हैं, सरफेस और interface क्या होता है। तो सरफेस जो होता है हमारा दो वर्ड से मिलकर बना होता है, एक सर एक फेस। सर का मतलब होता है आउटर, फेस का मतलब होता है पार्ट या लेयर। ठीक है, किसी भी चीज़ का अगर आउटर पार्ट की बात करते हैं उसको हम बोलते हैं सरफेस। मान लीजिए हमारे पास एक लिक्विड है, यहाँ पे लिक्विड के सबसे जो आउटर पार्ट है, जो आउटर है सबसे, उसको हम क्या बोल देंगे, सरफेस। मान लीजिए आपके पास एक सॉलिड है, सॉलिड का जो सबसे आउटर पार्ट है, सबसे ऊपरी पार्ट है, उसको हम क्या बोलेंगे, सरफेस बोलेंगे। तो यहाँ पे definition, the outer part or layer of something or material is called surface. यहाँ पे डिफिनेशन ऐसे बता सकते हैं, किसी भी चीज़ या किसी भी मटेरियल का जो सबसे ऊपरी पार्ट है, सबसे ऊपरी भाग है, उसी को क्या बोलेंगे हम, सरफेस बोलेंगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं interface के बारे में। interface हमारा दो वर्ड से मिलकर बना है, इंटर और फेस। इंटर का मतलब होता है बिटवीन, फेस का मतलब होता है पार्ट या लेयर, मैंने पहले बताया है। आप interface का इस तरीके से बता सकते हैं कि कोई दो फेज हो, आपके पास कोई दो फेज हो, मान लीजिए मेरे पास दो, यहाँ पे एक सॉलिड है एक लिक्विड है, तो ये दोनों आपस में इमिसिबल है। इमिसिबल उसको बोलते हैं जो आपस में डिजॉल्व ना हो, उसको बोलते हैं इमिसिबल। दोनों इमिसिबल ना हो तो इनके बीच एक बाउंड्री बन रहा है, ठीक है, इसको क्या बोल देंगे, interface बोल देंगे। तो वही लिखा है, the contact part or layer between two immiscible material is called interface. या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, the boundary between two phase which exist together. तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सॉलिड और लिक्विड एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे में डिजॉल्व नहीं हो रहा है, तो इनके बीच क्या बन रही है, एक बाउंड्री बन रही है, तो उसी को क्या बोलते हैं, interface. आइए एग्जांपल थोड़ा समझते हैं और है interface को। मान लीजिए कि आपके पास एक बीकर है, इस बीकर में आपने यहाँ तक ले लिया वाटर ले लिया, ये ले लिया वाटर। अब आपको पता है जो वाटर और ऑयल जो होते हैं एक दूसरे में इमिसिबल, मतलब दोनों आपस में डिजॉल्व नहीं होते। तो हमने मान लिया यहाँ पे वाटर, वाटर लिया और यहाँ पे क्या ले लिया, ऑयल ले लिया। अब आपस में देखते हैं, अपन देखते हैं यहाँ पे क्या बन रहा है, एक interface, एक बाउंड्री ऐसे दिखती है। इस बाउंड्री को क्या बोलते हैं हम, interface बोलते हैं, interface बोलते हैं। और आसान तरीके से समझा देता हूँ। मान लीजिए कि आपके पापा हैं यहाँ, ठीक है, आपके चाचा हैं यहाँ, ठीक है, इन दोनों में क्या हो गया, झगड़ा हो गया, दोनों में क्या हो गया, झगड़ा हो गया। अब दोनों अलग अलग घर बना के रह रहे हैं, ये अपना घर यहाँ पे बना लिए, ये अपना घर यहाँ पे बना लिए। अब एक दूसरे को देखना नहीं चाह रहे हैं, तो बीच में क्या करते हैं, एक बाउंड्री बना लेते हैं, एक दीवार खड़ी कर लेते हैं। तो दोनों आपस में क्या है, दूसरे से एग्जिस्ट हैं एक दूसरे से, ठीक है, दोनों आपस में मिले नहीं, तो इनके बीच एक बाउंड्री बन रही है, उसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं interface बोलते हैं। तो इस तरीके से एग्जांपल से समझ सकते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं टाइप ऑफ interface के बारे में, कितने तरीके से हमारा interface बनता है। तो एग्जांपल से समझते हैं, बहुत ही ईजी तरीके से बताऊंगा। तो यहाँ पे पहला आता हमारा सॉलिड सॉलिड interface, दूसरा हमारा सॉलिड Liquid interface, तीसरा हमारा लिक्विड Liquid interface, चौथा हमारा था लिक्विड गैस interface, अगला जो आता हमारा सॉलिड गैस interface. तो आइए आपको इसी तरीके से इसको हम बता देते हैं, यहाँ पे पूरे ड्रॉ करके बताते हैं। तो मान लीजिए आपके पास एक बीकर है, बड़ा सा मैंने बीकर बना दिया। इस बीकर में आपने ले लिया एक आपके पास है गैस, ए वाला गैस फेज ले लिया आप, और ए आपके पास है लिक्विड फेज, ए मान लेते हैं लिक्विड फेज आपका है, लिक्विड फेज है। ए आपके पास यहाँ पे ऐसे कुछ सॉलिड फेज है, ए हमने ले लिया सॉलिड फेज, और हमने इसी में और एक लिक्विड डाल लिया, मान लीजिए हमने वाटर यहाँ पे डाल लिया, ठीक है, वाटर ए ले लिया, इस लिक्विड को हमने वाटर नाम दे दिया और इस लिक्विड को हमने नाम दे दिया ऑयल दे दिया, ठीक है। तो पहला जो हमारा टाइप है इसमें सॉलिड सॉलिड interface. जब सॉलिड सॉलिड के बीच interface बनेगा उसको हम बोलते हैं सॉलिड सॉलिड interface. मान लीजिए एक सॉलिड हमारा ए था, दूसरा सॉलिड हमारा क्या हो गया, दूसरा सॉलिड ए है, तो इन दोनों सॉलिड के बीच सॉलिड ए और सॉलिड बी, इन दोनों के बीच जो बाउंड्री बन रही है इसी को क्या बोलते हैं हम, सॉलिड सॉलिड interface बोलते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा जो हमारा है सॉलिड Liquid interface. मान लीजिए कि ए आपका एक लिक्विड है, ए आपके पास सॉलिड है, तो लिक्विड और सॉलिड के बीच जो बाउंड्री बन रही है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं सॉलिड Liquid interface बोलते हैं। अगला बात करते हैं लिक्विड Liquid interface. मान लीजिए एक लिक्विड आपके पास वाटर था, दूसरा लिक्विड आपके पास ऑयल है, तो इनके बीच जो बाउंड्री बनेगी उसको हम बोलते हैं लिक्विड Liquid interface बोलते हैं। अब आगे बात करते हैं लिक्विड गैस interface. मान लीजिए कि आपके पास एक लिक्विड ऑयल यहाँ पे है और ये हमारा क्या है, हमने बोला कि ये गैस है, तो गैस और जो ऑयल है, ठीक है, गैस और जो ऑयल है इनके बीच जो interface बन रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, लिक्विड गैस interface बोलेंगे, ठीक है। I hope आपको यह भी डाउट क्लियर हो गया। अब बात करते हैं सॉलिड गैस interface, ठीक है, इसको यहाँ पे समझा देते हैं। मान लीजिए कि यह हमारे यहाँ पे सॉलिड, कोई एक सॉलिड रखा गया है, ऐसे सॉलिड ऐसे रखे गए हैं और ऊपर देखते हैं आप गैस है यहाँ पे, ठीक है। तो इस गैस और इस सॉलिड के बीच जो interface बनेगा, इस गैस और सॉलिड के बीच जो interface बनेगा उसको हम बोलते हैं सॉलिड गैस interface. आपको एक चीज़ याद रखनी है, यहाँ पे नोट मैंने लिख दिया कि गैस गैस के बीच कभी interface पॉसिबल नहीं है, तो ये आप नोट्स हमेशा याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जामिनर कभी आपसे पूछ सकता है, तो आप वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, आपको मैं प्रैक्टिकल के साथ पूरा इसको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखिएगा। अब बात करते हैं जो हमारी हमारी अगली हेडिंग है, Liquid interface क्या होता है। Liquid interface किसको बोलते हैं कि मान लीजिए कि आपके पास दो लिक्विड हैं, ठीक है, दोनों एक दूसरे में इमिसिबल है। मान लीजिए कि आपके पास वाटर है, वाटर है, दूसरा क्या है ऑयल। एक दूसरे में यह इमिसिबल, दोनों आपस में घुलते नहीं, मिलते नहीं हैं। तो इनके बीच जो interface बनेगा इसको हम बोलते हैं Liquid interface बोलेंगे, Liquid interface बोलेंगे या बोल सकते हैं लिक्विड Liquid interface बोलेंगे। तो यहाँ पे वही डिफिनेशन लिखा गया, liquid interface is a boundary between two liquid is known as liquid interface. ठीक है, जब किसी दो लिक्विड के बीच का जो interface या बाउंड्री बनेगी उसको हम क्या बोलेंगे, Liquid interface बोलेंगे। मैंने एग्जाम्पल लिख दिया यहाँ पे ऑयल एंड वाटर interface, तो यहाँ पे बना के मैंने बता दिया, तो एग्जाम में बना के ही बताइएगा। आगे बात करते हैं Surface tension के बारे में। सरफेस क्या होता है मैंने बता दिया। सरफेस का मतलब होता है आउटर लेयर, टेंशन का मतलब होता है तनाव या बोल सकते हैं फोर्स या बोल सकते हैं अट्रैक्शन। जब वाटर का जो आउटर लेयर है उस पर जब टेंशन प्रोवाइड होगा या तनाव प्रोवाइड होगा उसी को बोलते हैं Surface tension बोलते हैं। तो आइए एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आपके पास एक बीकर है, इसमें हमारे वाटर के ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं, ऐसे वाटर के मॉलिक्यूल्स हमारे इसमें हैं, इस तरीके से मॉलिक्यूल्स होते हैं। इस ऊपर वाले जो होता है इसको बोलते हैं सरफेस मॉलिक्यूल, सरफेस मॉलिक्यूल बोलते हैं इसको, बोलते हैं इन सभी को बल्क मॉलिक्यूल बोलते हैं, बल्क मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर इसको थोड़ा जूम आउट करके देखते हैं तो मॉलिक्यूल्स जो बल्क मॉलिक्यूल्स हैं इसको क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से ऐसे इस तरीके से बधे हैं मॉलिक्यूल्स। लेकिन जो आउटर वाले हैं इनको क्या कर रहा है, नीचे की तरफ के मॉलिक्यूल्स इनको खींच रहे हैं और साइड साइड के मॉलिक्यूल्स इनको खींच रहे हैं। इनको तो चारों तरफ से खींच रहे हैं मॉलिक्यूल्स, लेकिन इनको क्या कर रहे हैं एक ही साइड। तो इस वाले पे क्या होगा, एक तनाव लगेगा, ठीक है, एक तनाव लगेगा, उसी को बोलते हैं हम Surface tension बोलते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको एग्जाम्पल समझाते हैं कि आपने देखा होगा लीव्स जो होती हैं, अगर उस पर पत्तियों पे अगर हम पानी डालते थे एक जगह ऐसे क्या हो जाती है, गोला सा हो जाता है। आखिर ये क्यों होता है, ये क्यों ऐसे चली नहीं जाती, क्योंकि इस पर क्या हो रहा है कि Surface tension की वजह से ये हो रहा है। आपने देखा होगा लड़कियां जब नहा के आती हैं तो उनके बाल जैसे घुघराले घुघराले जैसे हो जाते हैं। आखिर क्यों हो जाता है? इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे Surface tension लगता है। तो आइए पहले समझते हैं डिफिनेशन, तब उसके बाद और आपको घुघराले बाल क्यों हो जाते हैं अभी बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे surface tension is a type of force. जो हमारा Surface tension है मैंने बताया कि एक तरीके का क्या होता है, फोर्स होता है, जो कहाँ पे वर्क करता है, जो सरफेस ऑफ लिक्विड होते हैं उस पर काम करता है। जब हमारा इस पर काम करेगा तो क्या होगा, ये मिनिमाइज कर लेता है अपने एरिया के जितना उसको पॉसिबल होना है वह इतने एरिया को पॉसिबल कर लेता है। मान लीजिए कि यहाँ पे लड़की है, लड़की नहा के निकली, नहा के निकली तो इसके बाल देखते हैं घुघराले घुघराले ऐसे हो जाते हैं। इसलिए हो जाते हैं क्योंकि जो वाटर के मॉलिक्यूल्स है इस पर एक टेंशन प्रोवाइड करते हैं, इसलिए क्या हो जाते हैं, घुघराले हो जाते हैं। जब लड़कियां क्या करती हैं, दुपट्टा लेकर फटाफट फटाफट उस पर मारती हैं तो ये पानी क्या निकल, वाटर क्या होते हैं, निकल जाते हैं। जब निकल जाते हैं तो उनके बाल क्या होते हैं, लहर लहराने लगते हैं पहले जैसे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो Surface tension था वह कम हो जाता है। तो Surface tension की वजह से ही लड़कियों के बाल जो होते हैं घुघराले हो जाते हैं जब वो नहा के निकलती हैं, ठीक है।
और एग्जांपल आपको अभी प्रैक्टिकल करके बताएंगे, वीडियो को लास्ट में ज़रूर से देखिएगा। मैं एक बहुत ही ईजी तरीके से Surface Tension को आपको एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा। तो यहाँ पे एक तरीका मैंने और लिखा, Surface Tension को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। तो Surface tension is, uh, defined as the tensile force acting on the surface of liquid in contact with gas or on the surface between two immiscible liquid। तो Surface Tension उसको बोलते हैं जब टेंसिल फोर्स एक्ट करता है किसी लिक्विड के सरफेस पे, उसी को हम बोलते हैं Surface Tension बोलते हैं। जो हमारा Surface Tension होता है इसको हम गामा से डिनोट करते हैं। अगर इसको गामा से डिनोट करते हैं तो इसका जो फार्मूला होता है गामा इक्वल टू होता है एफ अपान एल। जो हमारा गामा है हमारा Surface Tension है, एफ हमारा फोर्स है, एल हमारा क्या है, लेंथ है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए लिक्विड हमारा है तो फोर्स एक्ट कहाँ पे कर रहा है, लिक्विड की सरफेस पे काम, काम कर रहा है, तो इसलिए इसको क्या बोला गया है, Surface Tension बोला गया है। तो यहाँ पे जो Surface Tension होता है इसकी यूनिट की बात करते हैं तो इसका होता है न्यूटन पर मीटर होता है, इसका यूनिट होता है। आगे बात करते हैं आगे आखिर इम्पोर्टेंस क्या है जो हमारा Surface Tension, आखिर हम क्यों पढ़ रहे हैं Surface Tension को। Surface Tension के इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि Surface Tension पे ही डिपेंड होता है हमारा एड्जॉर्प्शन, किसी भी ड्रग का एड्जॉर्प्शन कैसे होता है यह Surface Tension पे डिपेंड करता है, उसका डिजोल्यूशन कैसे होता है यह भी Surface Tension पे डिपेंड करता है, और ड्रग की बायोअवेलेबिलिटी क्या है यह भी हमारा Surface Tension पे डिपेंड करता है। आगे बात करते हैं अगर हम इमल्सन का या तो सस्पेंशन का जब हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वहाँ पर हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है Surface Tension का। तो आइए प्रैक्टिकल करके समझते हैं कैसे हम Surface Tension को प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं। यहाँ पे देख लेते हैं अभी हमारे पास ग्लास खाली है, ठीक है। तो इस पे क्या कर रहे हैं हम, एक कार्ड जो हमारे पास है इस पे रख रहे हैं, ठीक है। रखें तभी टिका, लेकिन अभी दो रुपये का सिक्का रखेंगे तो देखिए गिर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे गिर जा, अभी Surface Tension का कमाल आपको दिखाते हैं। पहले इसमें ग्लास में पूरा वाटर हम फिल कर लेते हैं। तो इस ग्लास में हमने पूरा जो है वाटर को भर लिया है। अब क्या करेंगे, इस कार्ड को इसके ऊपर रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस कार्ड को हमने ऊपर रख दिया इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए दो रुपये का जो सिक्का इस पे हम टिका देंगे। तो यहाँ पे देखिए दो रुपये का सिक्का हमने रखा, पूरा टिक गया। अब इस पे क्या करेंगे, हम एक आध चीज़ें और रख देते हैं, वो भी देखिए टिक जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास पेन है तो मैं देखिए पेन को भी रख देता हूँ, इस पर देखिए टिक गया पेन। एक पेन मैंने टिका दिया, तो इस पर एक पेन और टिकाने की कोशिश करते हैं, गिर जाएगा तो कोई बात नहीं, ठीक है। गिर गया यहाँ पे। तो यहाँ पे देख लीजिए मैंने दो पेन और दो रुपए का सिक्का इस पे टिका दिया था। यह वजह थी सिर्फ Surface Tension की वजह से, क्योंकि जो कार्ड है इसके नीचे जो है Surface Tension लग रहा था, ठीक है। इसलिए, इसलिए हमारा जो लिक्विड क्या कर रहा था, Surface Tension की वजह से इस पर एक टेंशन प्रोवाइड किया था, जिसके वजह से हमारा जो सिक्का था इस पे से हमारा जो सिक्का यहाँ पे मैंने रखा था ये हमारा गिर नहीं रहा था, ठीक है। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। Thanks for watching.